दोस्तों, आपके अपने YouTube channel A plus academy में आपका स्वागत है। Current Affairs की दृष्टि से देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा चर्चित मुद्दा है tokyo olympics 2020 दोस्तों, ठीक है। तो इसके बारे में एक एक डिटेल में हम बात करेंगे, बहुत ही शॉर्ट वीडियो होगा, तमाम जानकारियां इसके अंदर उपलब्ध रहेगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है दोस्तों, इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ साझा जरूर करें। देखिए, सबसे पहले बेसिक बात कर लेते हैं इसके बारे में कि भाई इसकी जो मेजबानी कर रहा है tokyo olympic 2020 की, वो जापान कर रहा है, इतना आपको ध्यान रखना है। इसके जो अभी शुरुआत हुई है 23 जुलाई को हुई है, 8 अगस्त को इसका जो है समापन हुआ है, यानी ओवरऑल जो है 16 दिन तक ये चला है। अब यहाँ पर है tokyo olympic 2020 तो इसका नाम है, और 2021 के अंदर इसकी शुरुआत हुई। ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि हर 4 साल के अंदर जो है ओलंपिक्स करवाए जाते हैं, लेकिन 2020 के अंदर कोरोना बहुत ही ज्यादा था, इसलिए इसको पोस्टपोन्ड करके 2021 में अभी करवाया गया है दोस्तों, ठीक है। इसीलिए जो इसका मेन नाम है tokyo olympic 2020 ही है। ये जो है दोस्तों 32वें नंबर का ओलंपिक है, यानी कि जो जापान अभी मेजबानी कर रहा है वो 32वें नंबर के ओलंपिक्स की कर रहा है। तो इससे पहले 4 साल पहले हुआ था 2016 में, वो कौन सा था? 31वां। और ये जो इसकी मेजबानी किसने करी थी? तो ब्राजील ने करी थी। क्लियर है। और अब आने वाला जो है कौन सा? 33वां। इस 33वां जो है कब होगा? 2024, क्योंकि हर 4 साल के बाद ओलंपिक होते हैं। इसकी कौन करेगा मेजबानी? फ्रांस करने वाला है दोस्तों। क्लियर है। तो इतना सब कुछ क्लियर हुआ होगा। अगर 2020 की अगर शुभंकर की बात करें दोस्तों tokyo olympic, तो ये है मिराई तोवा। देखिए मिराई तोवा नाम थोड़ा अजीब है क्योंकि ये जापान से रिलेटेड नाम है, इसलिए आपको याद रखें इस नाम को। tokyo olympic 2020 का आदर्श वाक्य क्या है? इसका आदर्श वाक्य है दोस्तों यूनाइटेड, यूनाइटेड बाय इमोशंस, ठीक है दोस्तों, ये इसका आदर्श वाक्य है, तो इसको थोड़ा आप ध्यान में रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें दोस्तों, जब इसका tokyo olympic 2020 का जब उद्घाटन हुआ था तो इसमें ध्वजवाहक जो हमारे देश की तरफ से वहां पर खड़े थे उसके अंदर वो कौन थे? मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और जब इसका समापन हुआ था दोस्तों अभी 8 अगस्त को लास्ट में, तो इसके अंदर हमारा ध्वजवाहक कौन थे? बजरंग पूनिया था दोस्तों, ठीक है, ये बजरंग पूनिया, ये आपको ध्यान रखना है। अब चलते हैं मेन, हम बात करते हैं दोस्तों कि कितने स्वर्ण पदक जीते हैं, कितने यहाँ पर रजत पदक जीते और किसने कांस्य पदक जीते हैं। देखिएगा ओवरऑल अगर बात करें तो 7 मेडल जो है हमारे इंडिया ने जीते हैं। उसमें से स्वर्ण पदक की बात करें तो एक हमारे पास स्वर्ण पदक है, उसमें से सिल्वर, अगर सिल्वर को बोलते हैं दोस्तों रजत, तो रजत पदक कितने हैं हमारे पास? 2 हैं। और ब्रॉन्ज यानी कि कांस्य, कांस्य पदक कितने हैं? 4। तो ओवरऑल देखा जाए तो कितने हो गए दोस्तों? 7। तो हमारे पास ओवरऑल इस बार 7 जो है पदक आए हैं। और अगर देखा जाए कंट्री की लिस्ट से दोस्तों तो हमारा नंबर कौन सा है? 33वां नंबर है। ये भी आप अपने दिमाग में रखें ताकि कहीं पे भी पूछा जा सकता है, बेसिक सा क्वेश्चन है कि हाल ही में हुए tokyo olympic 2020 में भारत का कौन सा स्थान रहा है, तो 33वां स्थान रहा है, ठीक है। अब देखिए एक के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले गोल्ड स्वर्ण पदक की बात करते हैं। स्वर्ण पदक दोस्तों neeraj chopra ने जीता है, ये आप सभी को बहुत अच्छे से पता होगा, ठीक है। और इन्होंने gold medal जीता है, किसमें जीता है, किस क्षेत्र से संबंधित है? जेवलिन थ्रो, यानी कि क्या होता है? भाला फेंक।
भाला फेंक से संबंधित है दोस्तों, ठीक है। इनका जो अभी यहाँ पर जो थ्रो गया था दोस्तों वो कितना गया था, 86.58 मीटर। ये इतना आपको ध्यान रखना है क्योंकि देखिए स्वर्ण यानी कि गोल्ड मेडल लेकर के आए हैं neeraj chopra, तो इससे रिलेटेड तमाम जानकारी आपको बहुत अच्छे से क्लियर रखनी चाहिए क्योंकि इससे 100% है जो ये गोल्ड मेडल जो जीता है neeraj chopra ने, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पक्का पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। कितना इन्होंने फेंका, कितनी लंबाई थी, यानी कि छियासी पॉइंट पांच आठ मीटर, ठीक है, क्लियर है। अब चलते हैं आगे दोस्तों, क्वेश्चन ऐसे बनता है देखिए कि neeraj chopra हाल ही में स्वर्ण पदक जीते neeraj chopra किस क्षेत्र से संबंधित है, जेवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक से संबंधित है। अब चलते हैं, ये इनकी देखिए बायोग्राफी, देखिए इनकी बायोग्राफी आपको पढ़नी ही पड़े क्योंकि गोल्ड मेडल जीता है, बहुत ही चर्चित रहे हैं अभी हाल ही में। तो यहाँ पर देखिए मदर का नाम है सरोज देवी है, पिता का नाम सतीश कुमार है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं कि भाई कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। अगर इन विलेज की बात करें दोस्तों तो ये खांद्रा जो इनका विलेज है पानीपत डिस्ट्रिक्ट से आते हैं और हरियाणा से बिलोंग करते हैं दोस्तों, ठीक है। इनका जो बेस्ट थ्रो है दोस्तों वो है 88.1 मीटर का, ठीक है। अभी जो हाल ही में 86.58 है, लेकिन यहां पर देखा जाए बेस्ट थ्रो की अगर बात करें तो इनका कितना है 88.1 है। और इनकी जॉब देखा जाए तो दोस्तों ये एक फौजी है यानी कि सोल्जर है दोस्तों, ठीक है। अब आगे चलते हैं, बात करते हैं अब silver medal की यानी कि रजत पदक की। रजत पदक जो है दो, दो ने जीता है, यानी कि एक मेडल किसने जीता है, neeraj chopra ने। अगर रजत पदक की बात करें silver medal तो रवि कुमार दाहिया है, इसके बाद है mirabai chanu. तो रवि कुमार दाहिया है दोस्तों ये रेसलिंग से संबंधित है यानी कि कुश्ती, ये कुश्ती से संबंधित है। क्वेश्चन ऐसे ही बनता है दोस्तों कि भाई रवि कुमार दाहिया हाल ही में जिन्होंने silver medal जीता है किस क्षेत्र से संबंधित है, तो कुश्ती से। और यहाँ पर इनकी कैटेगरी की बात की जाए कौन से कैटेगरी से है, तो ये है सत्तावन किलोग्राम कैटेगरी से, ठीक है। ये आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आएंगे। अभी एक और क्वेश्चन आएगा बजरंग पूनिया का। बजरंग पूनिया जो है वो भी कुश्ती से रिलेटेड ही है, तो उनकी कौन सी कैटेगरी, तो ये सत्तावन किलोग्राम तो किसकी है, रवि कुमार दाहिया की। और अगर बजरंग पूनिया की बात करें तो पैंसठ किलोग्राम। तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों करंट अफेयर के अंदर, ठीक है। silver medal जो है इन्होंने जीता है हाल ही में। अब mirabai chanu की बात करें दोस्तों तो ये क्या है, वेट लिफ्टिंग यानी भारोत्तोलक, भारोत्तोलक से संबंधित है। और इनका कौन सी कैटेगरी से गए थे ये, ये गए थे उनपचास किलोग्राम वुमेन, ठीक है, उनपचास किलोग्राम कैटेगरी से गए थे। मीराबाई जो है इनका नाम है और ये silver medal इन्होंने जीता है। तो silver medal दो जिन्होंने जीता है, रवि कुमार दाहिया और mirabai chanu, ठीक है। अब चलते हैं आगे दोस्तों, इसके बाद mirabai chanu देखिए ये भी जो है बहुत ही चर्चित रही है फिलहाल। देखिए सबसे ज्यादा mirabai chanu और एक है अभी हमारे हाल ही में पढ़ा है हमने यहाँ पर नीरज, तो ये दोनों जो है दोस्तों बहुत ही चर्चित है। इनके बारे में जितनी जानकारी जुटा सकते हैं आप जुटा लीजिएगा, 100% इन दोनों से आपको एक क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। देखिए इनका जो पूरा नाम है mirabai chanu का, यहाँ पर है साइखोम mirabai chanu है, ठीक है, इनका जन्म जो है उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है। और अगर neeraj chopra की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तानवे में उनका जन्म हुआ है, ठीक है। इनका जो बर्थ प्लेस है दोस्तों इम्फाल मणिपुर भारत, यानी मणिपुर से बिलोंग करते हैं ये, इम्फाल मणिपुर से। पिता का नाम देखा जाए तो दोस्तों साइखोम कृति मितेई है। देखिए क्योंकि ये हमारे जो है पूर्वोत्तर राज्यों से है दोस्तों, इसलिए ये नाम है इनके, ठीक है। अब इसके बाद माता का नाम देखें तो साइखोम ओंगबी तोम्बी लीमा है, ठीक है। तो ये एक बार इसे पढ़ लीजिएगा आप, क्योंकि जब भी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है जब भी आएगा तो आपको हंड्रेड परसेंट दिख जाएगा हाँ भाई इससे रिलेटेड इनका नाम है, क्योंकि ऐसा पूछ सकते हैं कि भाई mirabai chanu जो है हमारे किस राज्य से बिलोंग करती है भारत में, या आपसे ऐसा पूछ लीजिए mirabai chanu के पिता का क्या नाम है, कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों, ठीक है। तो भारोत्तोलक जो है दोस्तों इसका क्या है, इनका जो खेल है, और पद्मश्री और राज्यश्री खेल रत्न से इनको नवाजा गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल की, यानी कि कांस्य पदक की। कांस्य पदक टोटल ओवरऑल कितने हैं हमारे पास, चार कांस्य पदक आए हैं, तो चारों के बारे में बात करेंगे। देखिए पीवी सिंधु है, पीवी सिंधु के बारे में ऐसा पूछा जा सकता है कौन से क्षेत्र से संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है बैडमिंटन से संबंधित। हमारे इंडिया की पहली एक ऐसी ये महिला है जिन्होंने दो silver medal जो है ओलंपिक गेम के अंदर जीते हैं, तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है, तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, यानी कि कांस्य पदक जीता है। उसके बाद बात करें दोस्तों लवलीना बोरगोहेन, है ना, बोरगोहेन, तो ये है दोस्तों किससे है, बॉक्सिंग से संबंधित है। असम के अंदर दोस्तों 125 साल, 125 वर्ष के रिकॉर्ड के अंदर ये पहली ऐसी महिला है बॉक्सिंग के अंदर जिन्होंने जो है यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल जीता है। बहुत ही बड़ी उपलब्धि की बात है दोस्तों इनके लिए, हमारे देश के लिए, ठीक है। लवलीना, ये आपको ध्यान रखना है। आपको ऐसा पूछा जा सकता है कि लवलीना कौन से खेल से संबंधित है, तो बॉक्सिंग से संबंधित है। या फिर ऐसा पूछा जा सकता है हाल ही में लवलीना ने कौन सा मेडल जीता है, तो कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अब आगे चलते हैं, हमारी जो इंडिया हॉकी टीम है दोस्तों, इन्होंने जीता है एक ब्रॉन्ज मेडल, 40 साल के बाद जीता है, यानी कि इससे पहले 1980 के अंदर जीता था दोस्तों, ठीक है। 1980 के अंदर कोई मेडल जीता था, उसके बाद अब ब्रॉन्ज मेडल अभी हाल ही में इनको मिला है। देखिए यहाँ पर आप न्यूज पढ़ेंगे उसमें 41 साल दिया होगा, तो 41 साल इसलिए है अभी क्योंकि 2021 से वो काउंट कर रहे हैं, लेकिन अगर ओलंपिक्स की बात करें तो ओलंपिक तो 2020 है ना, तो 2020 है तो इसका मतलब क्या है, 1980 से 2020 के अंदर 40 का ही गैप हुआ, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है इसके अंदर, है ना। ये इंडिया देखिए, हमारी इंडियन हॉकी वुमेन टीम जो है आल्सो जो इन्होंने क्या किया था दोस्तों, qualified semifinals for the first time ever. तो ये भी बहुत बड़ी बात है कि पहली बार जो है सेमीफाइनल क्वालिफाई किया है हमारी वुमेन्स की जो हॉकी टीम है उन्होंने। तो दोस्तों ये ओलंपिक जो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है, क्योंकि पिछले वाले ओलंपिक को देखेंगे आप 2016 के अंदर तो एक एक यानी कि एक उसके अंदर कांस्य पदक जीता था और एक वहां पर रजत पदक जीता, सिर्फ दो पदक ही जीते थे। लेकिन इस बार जो सात जीते हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा इंप्रूवमेंट है। ये हमारे भारत के लिए ये जो ओलंपिक गया है tokyo olympic 2020 बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण या उपयोगी साबित हुआ है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों बजरंग पूनिया की। देखिए मैंने अभी बताया था आपको रेसलिंग से संबंधित है, यानी कि किससे, कुश्ती से।
और इनकी कैटेगरी मैंने अभी लिखाई थी आपको शुरुआत में, देखिए पैंसठ किलोग्राम से संबंधित है, ठीक है। तो यहां पर देखेंगे अगर आप यहां पर देखिए कहां गया है वो, देखिए रवि कुमार दहिया है कितने से, सत्तावन किलोग्राम कैटेगरी से हैं। और बजरंग पूनिया के बारे में अभी बताया है कितने से हैं, पैंसठ किलोग्राम से। तो ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, ठीक है। इन्होंने जो बहुत सारी बार गोल्ड मेडल जीता है अलग अलग इवेंट्स के अंदर दोस्तों। तो ये बहुत ही बजरंग पूनिया जो है इनके बारे में वैसे ही आप बहुत कुछ सुन रखा होगा आपने। अब आगे चलते हैं, इसके बाद बात करते हैं कि भाई पहली जो इस ओलंपिक के अंदर फर्स्ट जो आई थी रैंक किसकी आई थी, तो United State of America USA की आई थी। इन्होंने उनचालीस जो है गोल्ड मेडल जीते हैं, इकतालीस जो है यहाँ पर silver medal और तैंतीस ब्रॉन्ज मेडल, ओवरऑल एक सौ तेरह यानी कि फर्स्ट रैंक इनकी रही है। चाइना की जो है दोस्तों यहाँ पर सेकंड रैंक रही है, अड़तीस गोल्ड, बत्तीस सिल्वर और यहाँ पर अठारह ब्रॉन्ज, ओवरऑल जो है अट्ठासी और सेकंड पोजीशन। अगर इंडिया की बात करें दोस्तों तो ये आगे लिस्ट है दोस्तों, इसमें हमारा इंडिया नहीं है। आगे चलेंगे अब, ये रहा हमारा इंडिया दोस्तों। इंडिया की बात करें तो हमें बहुत अच्छे से अब क्लियर हो गया है कि गोल्ड की बात करें तो गोल्ड तो एक जीता है, यहाँ रजत की बात करें तो दो जीते हैं और चार जो है यहाँ पर कितने जीते हैं दोस्तों, कांस्य पदक जीते हैं। तो ओवरऑल कितना हो गया, सात। और रैंक की बात करें कंट्री रैंक तो हमारी तैंतीसवीं है, शुरुआत में मैंने आपको बता दिया है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं ये सब आपको क्लियर हुआ होगा। यानी कि अभी जो दो हज़ार इक्कीस है, दो हज़ार इक्कीस या दो हज़ार बीस कहेंगे इसको मेनली, तो इसकी मेजबानी किसने करी थी, जापान ने करी थी। क्लियर है? दो हज़ार चौबीस के अंदर कौन करने वाला है, फ्रांस करने वाला है। और दो हज़ार सोलह के अंदर किसने करी थी दोस्तों, ब्राजील ने करी थी, ब्राजील ने। तो ये दोस्तों कैसा लगा आपको ये करंट अफेयर का मुद्दा, उम्मीद करता हूं ये आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। सिर्फ दस स्लाइड थी, लगभग लगभग दस पेज थे। इस दस पेज के अंदर बहुत सारी चीजें आपको कवर हो गई है। बहुत सारे आपको क्या करेंगे यूट्यूबर आपको बताएंगे इसके अंदर लवलीना किस खेल से संबंधित है, फिर आपको बता देंगे mirabai chanu जो है कौन से जिले से है, mirabai chanu कौन से स्टेट से है, mirabai chanu का कौन सा गांव है, mirabai chanu कौन से पिता है। तो अलग अलग आपको स्लाइड में देख करके वीडियो बहुत ज्यादा लेंथी कर देंगे। मैंने बहुत ही शॉर्ट में आपको ये समझाया दोस्तों, ठीक है। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा। अगर आप चाहते हैं दोस्तों इससे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करना तो आप एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर लिख करके मुझे जरूर भेजना कि हाँ सर हमें अच्छा लगा है ये मुद्दा, आप जो है इससे रिलेटेड जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जरूर लेकर के आए दोस्तों, ठीक है। इसी के साथ मिलेंगे हम नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।